नमस्कार मित्रों I welcome you all again to Samar-ized my YouTube channel और आज बात करेंगे उस बहुत बड़ी घटना पर जो शायद असल में उतनी बड़ी है नहीं जिस पे पूरे देश में बात हो रही है और ख़ासतौर पे गोदी मीडिया उसको लेकर उड़ा हुआ है। प्रधानमंत्री मोदी जी की पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा में हुई चूक को लेकर। Was there really security breach in the prime minister's security detail और अगर वो Breach हुई है, अगर सच में हुई है तो उसका जिम्मेदार कौन है? सो, बात करेंगे सीधे तथ्यों पे, तर्कों पे इशारों पे नहीं, कैट कॉल्स पे नहीं, डॉग विसल्स पे नहीं, जो पूरा का पूरा बीजेपी अब लग गया है वही करने में। चुनाव में हालत पतली है। अगर एक चैनल पसंद आ रहा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को और वीडियोस को लाइक और साझा। तो सबसे पहली बात तो ये है कि जिस तरह से प्रधानमंत्री जी के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने कहा कि अपने सीएम को धन्यवाद कहना कि मैं भटिंडा एयरपोर्ट ज़िंदा लौट आया हूँ, ये दरअसल अपने आप में बहुत चिंता की बात है, ये बहुत शर्म की बात है कि अगर ऐसा हुआ है तो। लेकिन क्या ऐसा संभव है? एक प्रधानमंत्री जो उस गाड़ी में बैठा है जो बुलेट प्रूफ है, जिसको टैंकों का भी बहुत असर नहीं पड़ता, अगर टैंक कोई प्रधानमंत्री Security डिटेल के इतने पास ला सके तो, जिसे मिलिट्री कैलिबर के जो हैंडगन्स होते हैं वो नहीं भेज सकती, उसमें बैठे हुए हैं आप। भारत के सर्वश्रेष्ठ सुरक्षा commando SPG special protection group के सैकड़ों ना सही बीसियों पचासियों तो हैं ही, उसके बाद पंजाब पुलिस है जो आगे खड़ी है। इस Security में अगर आपकी जान को खतरा हो गया तो फिर इस देश के पूरे नेशनल Security अपरेटस है उसको भंग कर देना चाहिए। वो कौन लोग थे जिन्होंने ये कार खरीदने का निर्णय लिया फिर, अगर ये कार आपको सुरक्षित नहीं रख सकती थी तो? वो कौन लोग थे जिन्होंने जैमर वगैरह जो भी लगाए नहीं लगाए? वो कौन लोग थे जिन्होंने एसपीजी कमांडोज को ट्रेन किया जो आपको नहीं बचा सकते थे, आपको जान की जान का खतरा महसूस हुआ? तो पहली बात कि ये निरा झूठ है, या हो सकता है डर सही हो तो वो बेवजह। डोभाल कहां थे? सबसे बड़ी बात तो ये कार खरीदने का फैसला किसका था? दूसरी बात, प्राइम मिनिस्टर की जो Security होती है वो पूरी की पूरी तरह से होम मिनिस्ट्री के हाथ में होती है। प्रधानमंत्री जहां भी जाते हैं, उनकी चाहे पॉलिटिकल रैली ही क्यों ना हो, ऑफिशियल रैली हो, पॉलिटिकल रैली हो, एसपीजी वहां पे दिनों पहले से पहुंचती है, दो दिन पहले पूरा कमान अपने हाथ में ले लेती है।
डीआईजी लेवल का एक अधिकारी लाइजन करता है स्टेट पुलिस का, और सब कुछ एसपीजी के हाथ में होता है, रूट से लेकर के सब कुछ लोकल पुलिस के हाथ में नहीं होता है। हर रूट को सैनिटाइज किया जाता है, सैनिटाइज करना मीन स्नाइपर्स तैनात करना और बहुत कुछ। ऐसे में अगर फिर भी चूक हुई है तो जिम्मेदार कौन है? अगर पंजाब सरकार सच में जिम्मेदार है तो आप कार्रवाई क्यों नहीं करते? Dare to act against them. अगर आपसे नहीं हो रही, सुप्रीम कोर्ट जाइए कि उनसे जवाब तलबी करे कि पंजाब सरकार ने कैसे ऐसी गलती कर दी। पंजाब सरकार की कोई गलती असल में है नहीं। हम लोग रैली स्थल से विजुअल्स लगातार देख रहे हैं, 700 लोग भी नहीं आए थे, उनका बहुत असर है। लेकिन कुछ और भी सवाल हैं। प्राइम मिनिस्टर को अपने कार्यक्रम स्थल पे हेलीकॉप्टर से जाना था, जो उनके डिटेल में लिखा हुआ है, वो लास्ट मिनट में राइट किसने कैंसिल की? और अगर मौसम इतना खराब था तो फिर उड़ान से ही वापस कैसे गए? तो बहुत सारे सवाल हैं जिनका सीधा एक जवाब है कि पहली बात, प्रधानमंत्री की जान को कोई खतरा नहीं था और इस बात का सुकून हर देशवासी को होना चाहिए। हम उनसे सहमत हों, असहमत हों, अगर प्रधानमंत्री की जान देश के अंदर खतरे, आप, आप सोचिए कि विश्व मीडिया कितनी बुरी तरह से हंस रहा होगा। चीन खासतौर पे जो हमारी जमीन पे काबिज हुए बैठा है वो कैसा हंस रहा होगा कि प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं कि हम अपने देश के एक राज्य में सुरक्षित नहीं, और हवाई बातें थी लाल लाल आंखें दिखाने की। और ये वही प्रधानमंत्री जी हैं जो अपने खुद के दावे के मुताबिक बिना कार्यक्रम के, बिना न्योते के लाहौर में नवाज शरीफ की निजी पार्टी में उतर गए थे। प्रधानमंत्री बनने के बहुत कुछ ही कम दिन हुए थे, उसके तुरंत बाद वहां डर नहीं लगा था, वहां Security खतरे में नहीं पड़ी थी, और भारत के अपने ही लोगों के बीच पड़ गई, जिसमें अभी पांच साल पहले तक इन्हीं की पार्टी की गठबंधन सरकार थी। तो ये खुद की जग हंसाई है, ये बहुत शर्मनाक है इस तरह के दावे, फिजूल दावे करना। और अगर ये दावा सही है तो मोदी सरकार को तुरंत पंजाब सरकार के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। इससे बड़ी क्या Security Breach होगी? आप भंग करिए सरकार, साहस हो तो राष्ट्रपति शासन लगाइए। बेशक पंजाब सरकार जाएगी सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट भी इतनी बड़ी बात को डिफेंड नहीं कर सकता है। दूसरी बात जो इस घटना के निहितार्थ हैं, पूरे एक साल किसान आंदोलन के बीच में बीजेपी ने डॉग व्हिसलिंग की है। Dog whistling is called when आप इशारेबाजी में ऐसी बातें करते हैं जो किसी समूह को निशाना बनाए, किसी समुदाय को निशाना बनाए, किसी कम्युनिटी को विलन बना के, खलनायक बना के खड़ा करें। आंदोलन कर रहे हजारों हजार किसानों को, लाखों किसानों को, जिनमें सभी समुदाय और वर्गों के किसान शामिल थे, जिसमें आपने सिखों को अलग से चुना, राकेश टिकैत को और भारतीय किसान यूनियन के पश्चिमी उत्तर प्रदेश को उस इलाके को भूल गए जहां से गिनती के।
जिसमें गुलाम मोहम्मद जौला जो भारतीय किसान यूनियन, टिकैत की जो यूनियन थे, उसके बहुत महत्वपूर्ण स्तंभ थे, वो वापस लौटे। फिर से एक बार हिंदू मुस्लिम एकता की बाहर बही उस इलाके में। बिर्क थे ही, धालीवाल थे ही, जो सिख नेता थे वो थे ही। आपकी खुद के कैबिनेट में मंत्री रही हरसिमरत सिंह कौर ने, हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दिया। लेकिन आपकी पूरी पार्टी डॉग विसल करती रही कि ये खालिस्तानी है, खालिस्तानी। तो क्या आपने खालिस्तानियों को मंत्रिमंडल में भर रखा था इतने सालों तक? और फिर आपका ये कहना कि जान बच गई या धन्यवाद कि मैं ज़िंदा लौट आया, ये उस कैट काल को और मजबूती देना है। प्रधानमंत्री जी, नेहरू जी की उपलब्धियाँ आईआईटी से लेकर के, आईआईएम से लेकर के, इसरो से लेकर के सब, इंदिरा जी की उपलब्धियाँ सेंट्रल स्कूल से लेकर के सारे बैंकों का राष्ट्रीयकरण, प्रिवी पर्स खत्म करना, इस देश से रजवाड़े खत्म करना, राजीव गांधी जी की उपलब्धियाँ, कंप्यूटर लाना, इंटरनेशनल कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी लाना, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जाना, जिसका सबसे खतरनाक इस्तेमाल करके ही आप सत्ता में आए। आप उनकी बराबरी में कुछ अच्छा तो नहीं कर पाएँगे, लेकिन आपकी इन हरकतों से ये ज़रूर लगता है कि इन सबकी जो गलतियाँ हैं वो आप ज़रूर दोहराएँगे। नेहरू जी ने एक बड़ी गलती की थी, चीन पे अकूट विश्वास किया। उन्नीस सौ बासठ हमें परिणाम मिला। आप सत्ता में आते ही आप 18 बार चीन के राष्ट्रपति से मिल चुके हैं, जिसमें पाँच बार आपने घर दुवरिया दी है और दो बार आपने भारत उनको बुलाया है, साबरमती किनारे झूला झुलाया है जब वो अरुणाचल में घुसपैठ कर रहे थे। और किरण रिजिजू को उन्होंने मना कर दिया था कि उनका आगमन अलाउड नहीं। उसके बाद आपने उन्होंने महामल्लपुरम के मंदिर में बुलाया और भारतीयों को उनका मुखौटा पहना के बैठाया और उसके तुरंत बाद हमें गलवान मिला। तो नेहरू जी की जो गलती है वो तो आप दोहरा ही चुके हैं, और जिस पे आपने तब से बोला नहीं, आपने तो उन्हीं की बात को बल दे दिया कि ना कोई घुसा है ना कोई कब्जा है। उसके बाद विश्व जनमत क्या कर सकता है? जब आपने खुद ही कह दिया कि कोई कब्जा नहीं है तो विश्व में आपके साथ कौन खड़ा हो पाएगा? तब तो चीन का ही नैरेटिव आपने सही ठहरा दिया कि वो घुसे, भारत घुसा है, उसमें क्लैश हुआ है। इंदिरा जी ने भी एक गलती की थी चुनावी राजनीति के लिए और उसका हमने परिणाम खालिस्तान भुगता था। आपकी पार्टी बीते दो साल से वो भी दोहरा रही, डेढ़ साल से वो भी दोहरा रही। लेकिन मुझे लगता है प्रधानमंत्री पद के स्तर पर बैठे हुए व्यक्ति को ये सारी चीजें समझनी चाहिए। आपका Security डिटेल नहीं समझ पाया, एनएसए है आपके पास, आईबी पूरी एक एक पल की निगरानी करती है।
निकटतम हवाई अड्डे अलर्ट पे रहते हैं। इस दौर में क्या आप ये कहना चाहते हैं कि आपके पास ड्रोन्स नहीं थे आपकी Security डिटेल के पास? ड्रोन्स की आपको ज़रूरत नहीं थी, गूगल मैप नहीं था आपके पास। गूगल मैप बताता है कि कहाँ ब्लॉक है, कहाँ जैम है, कहाँ ट्रैफ़िक फंसा हुआ है। ये सब ना करके ये कैट कॉल्स करना कि धन्यवाद कहना अपने सीएम को कि मेरी जान बच गई, ये उस अलगाववाद को ही बढ़ावा दे सकता है जो आपकी पार्टी के छोटे नहीं, विधायक, मंत्री, सांसद स्तर तक के नेता बीते एक साल से कर रहे हैं। और जब हमारी ईस्टर्न सीमा पे, पूर्वी सीमा पे चीन से पहले ही इतना तनाव है, आप एक बॉर्डर स्टेट को, एक सबसे महत्वपूर्ण स्टेट को जिसका आर्मी में बहुत योगदान है, आर्मी में जिसके ऑफिसर उसकी अपनी जनसंख्या के अनुपात में कई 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 गुना ज़्यादा है, आप अगर वहाँ पे इस तरह की बातें करेंगे जिनको आपके समर्थक कहाँ कहाँ लेके उड़ते हैं, चुनावी राजनीति के लिए ये ठीक नहीं है, ये देश के लिए ठीक नहीं है, देश सबका है। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आप लोगों के कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें, और मुझे नहीं लगता है कोई चूक हुई है, जबकि मोदी जी एक ऐसे प्रधानमंत्री हैं 2013 2002 में सीएम बनने के बाद से हर गुजरात चुनाव के पहले उनकी जान को खतरा होता था, आतंकवादी पकड़े जाते थे या प्लॉट पकड़ा जाता था। अब उत्तर प्रदेश चुनाव के पहले भी अगर होने लगे तो ये और वो भी अपने ही देश में, तो ये ठीक नहीं है, ये देश के भविष्य के लिए ठीक नहीं है। राजनीति का एक स्तर होता है, वो स्तर बनाए रखना चाहिए। और बस आज के लिए इतना ही। फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी वीडियो में। आपके अगर कोई सवाल हो तो ज़रूर पूछें, और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, वीडियोस को साझा करें। धन्यवाद, बाय।